प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो देशों की यात्रा के आखिरी पड़ाव में सिंगापुर पहुंचे। चांगी हवाई अड्डे पर उनका स्वागत किया गया। होटल पहुंचने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भारतीय समुदाय की ओर से गर्मजोशी से स्वागत किया गया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी वहां मौजूद कलाकारों के साथ ढोल बजाते भी नजर आए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर के प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। सिंगापुर यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वहां के प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग के अलावा राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्नम और सिंगापुर के शीर्ष नेताओं से मुलाकात का कार्यक्रम है। वे सिंगापुर के व्यवसायियों से भी मुलाकात करेंगे। व्यापार और निवेश के दृष्टिकोण से प्रधानमंत्री की सिंगापुर यात्रा काफी महत्वपूर्ण है। सिंगापुर आसियान में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। हाल ही में सिंगापुर में द्वितीय भारत सिंगापुर मंत्री स्तरीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। इसमें दोनों देशों ने विभिन्न क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की थी। प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान कई क्षेत्रों में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। भारत और सिंगापुर के प्रयासों और रणनीतिक योजना ने उनके बीच द्विपक्षीय संबंधों को एक नए मोड़ पर ला दिया है, जिससे संसाधन संपन्न और संसाधन निर्भर देशों के बीच व्यापार और निवेश संबंधों में तेजी आई है। भारत और सिंगापुर के बीच संबंध पुराने और जीवंत बने हुए हैं। इनके बीच द्विपक्षीय संबंधों का इतिहास साझा मूल्यों, आर्थिक अवसरों और प्रमुख मुद्दों पर परस्पर हितों पर आधारित है। आर्थिक और तकनीकी संबंधों, सांस्कृतिक, लोगों से लोगों के बीच संबंधों से लेकर कौशल विकास और डिजिटलीकरण तक बड़े पैमाने पर संबंध बहुत जीवंत और व्यापक रहे हैं। भारत सिंगापुर संबंध द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ाने में एक नई ट्रेजेक्टरी देखेंगे। आसियान में भारत का सबसे बड़ा व्यापार साझेदार सिंगापुर एफ डी आई का भी प्रमुख स्रोत है। सिंगापुर भारत को भू राजनीतिक रूप से और विकास के एक महत्वपूर्ण इंजन के रूप में देखता है।
पिछले वर्ष दोनों देशों के बीच पंद्रहवीं भारत सिंगापुर रक्षा नीति वार्ता आयोजित की गई थी, जिसमें सेवा संपर्क, द्विपक्षीय अभ्यास और साइबर सुरक्षा जैसे उभरते क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने पर सहमति बनी थी। दोनों देशों ने आपसी विश्वास और समझ, साझा हितों और लोकतंत्र और कानून के शासन के साझा मूल्यों के आधार पर रणनीतिक साझेदारी को पूरी तरह से लागू करने की अपनी प्रतिबद्धता जताई है। दोनों देशों की रणनीतिक साझेदारी को एक नई गति और दिशा तब मिली जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार अठारह में सिंगापुर की आधिकारिक यात्रा की। उसी साल चौदह पंद्रह नवंबर को आसियान भारत, आर सी ई पी और तेरहवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए वो दूसरी बार सिंगापुर गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जून दो हज़ार अठारह को सालाना शांग्रीला डायलॉग में मुख्य भाषण देने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने। सिंगापुर के तत्कालीन प्रधानमंत्री ली सिन लुंग दो हज़ार अठारह में गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल हुए और दो हज़ार अठारह आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन की सह अध्यक्षता की। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में सिंगापुर अभी भी भारत का सबसे विश्वसनीय रणनीतिक साझेदार है। पिछले दो दशकों से सिंगापुर भारत की लुक ईस्ट पॉलिसी में महत्वपूर्ण स्थान रखता आ रहा है।
Sansad TV के और भी प्रोग्राम्स देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और हाँ, इन्हें लाइक और शेयर करना ना भूलें।